नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ एगलेस कटोरी केक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आज हम इसे दही और घर में रखे हुए कुछ सामान से बनाकर तैयार करेंगे। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. चलिए स्टार्ट करते हैं कटोरी केक बनाना। तो सबसे पहले इसके लिए हम एक बाउल ले लेते हैं और यहाँ पर देखिए मैंने लिया है मेजरिंग कप। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह किसी भी कप का या फिर कटोरी का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर मेजरिंग कप का यूज़ कर रही हूँ और इसी कप का यूज़ कर कर मैं इसमें सारे इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर पाउडर्ड शुगर ली है और ये क्वांटिटी में थ्री फोर्थ कप है। अब इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल हमें वन फोर्थ कप लेना है और याद रखिएगा ऑयल में किसी भी प्रकार की स्मेल नहीं होनी चाहिए। अब बारी है इसमें कर्ड ऐड करने की। तो यहाँ पर देखिए मैंने हाफ कप एकदम ताज़ा दही यूज़ करा है। चलिए अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, पर उससे पहले इसमें ऐड कर लेते हैं पाँच से छः बूंदे वेनिला एसेंस की। आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और इसकी जगह इलायची पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। और अब बारी है इसे अच्छे से मिक्स करने की। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका एक स्मूथ सा लिक्विड तैयार ना हो जाए। तो देखिए इसका स्मूथ सा लिक्विड तैयार हो गया है और आप स्पैचुला की जगह विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इस पर रख लेते हैं एक छन्नी और इसमें ऐड कर लेते हैं मैदा। तो यहाँ पर मैं एक कप मैदा का यूज़ कर रही हूँ और मैदा को हमें छान कर ही यूज़ करना है। चलिए अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर और बिल्कुल चुटकी भर baking soda. Friends, baking soda बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अब इसको चॉकलेट फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर मैं तीन चम्मच कोको पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। इन सभी चीज़ों को मैं छान कर ही यूज़ कर रही हूँ ताकि इसमें थोड़े बहुत भी लम्स हों तो वो हमारे केक के बैटर में ना आए। तो देखिए इनको छान लिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। केक का बैटर बनाते हुए हमेशा एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें केक के बैटर को एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। देखिए मैं इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर रही हूँ और आप देख रहे होंगे कि अभी ये बैटर काफ़ी गाढ़ा है तो मैं इसमें दूध का यूज़ नहीं करूँगी बल्कि इसमें पानी डालूँगी। तो दोस्तों बहुत सारा पानी एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी फ्लोइंग होनी चाहिए। यहाँ देखिए मुझे बैटर अभी भी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था, इसलिए मैंने फिर से थोड़ा सा पानी इसमें डाल लिया है और वापस से मैं इसको मिक्स कर लूँगी। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम फ्लोइंग होनी चाहिए।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये cake बहुत ही टेस्टी बनता है और देखने में भी एकदम यूनिक लगता है। आप देख सकते हैं कि जब हम बैटर को गिरा रहे हैं तो वो एकदम आसानी से गिर पा रहा है। तो बैटर हमारा तैयार है और यहाँ पर कढ़ाई में हमने नमक डाल दिया है और ये नमक मैं काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ। तो इस नमक को हम प्रीहीट कर लेंगे 10 से 15 मिनट के लिए। यहाँ पर देखिए मैं स्टैंड का यूज़ कर रही हूँ और अब हम इस कढ़ाई को प्रीहीट कर लेंगे। इधर देखिए बैटर भी तैयार है और यहाँ पर आज मैं ये cake कटोरियों में बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने एक ही साइज़ की कटोरियों को ले लिया है। आप इसे किसी भी बर्तन में बना सकती हैं, पर मैं इन्हें कटोरी की शेप दे रही हूँ, इसलिए मैं इसे कटोरी में बना रही हूँ। तो सबसे पहले इन बाउल्स को हम ग्रीस कर लेते हैं। ग्रीस करने से cake जब हम डीमोल्ड करेंगे ना तो वो आसानी से निकल आएगा। और आप cake के बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, तो इसकी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी ही होनी चाहिए। तो मैं सभी बाउल्स को इस बैटर से फिल कर लेती हूँ और हमारी बाउल्स तैयार हैं बेक करने के लिए। तो सबसे पहले स्टैंड के ऊपर मैंने एक थाली रख ली है ताकि जो बाउल्स हैं ना वो डिसबैलेंस ना हो। और अब इसके ऊपर बाउल रखकर हम इसे ऊपर से एक और थाली से ढक देंगे ताकि जो बेक है वो इवनली हो सके। और अब हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए बेक करेंगे। 10 मिनट फुल फ्लेम पर और उसके बाद गैस की फ्लेम को कम कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मुझे इसे बेक करने में टोटल 25 मिनट्स लगे हैं और ये कटोरी cake बनकर तैयार हो गया है। चलिए इसको डीमोल्ड कर लेते हैं और बहुत ही आसानी से ये कटोरी पे से निकल जाएगा। आप इस cake को बच्चों की पार्टी में बनाइए या फिर किटी पार्टी में। ये cake सभी को बहुत पसंद आता है और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे तो बच्चों को सभी cake बहुत पसंद आते हैं, पर ये cake तो उनके फेवरेट होते हैं। तो देखिए मैंने सभी cake को डीमोल्ड कर लिया है और अब बारी है cake को गार्निश करने की। पर उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि ये cake कितने सॉफ्ट बने हैं। तो चलिए एक पीस उठाते हैं और इसको चेक कर लेते हैं। आपको पता ही लग पा रहा होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। और इन cake को गार्निश करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेल्टेड चॉकलेट का। नॉर्मल चॉकलेट जो आती है उसको मैंने मेल्ट कर लिया है और इस तरीके से मैं सभी cake पर इसको स्प्रेड कर दूँगी। ये friends fruit and nut chocolate है, जिसकी वजह से आपको चॉकलेट में दाने नज़र आ रहे होंगे। और ऊपर से देखिए मैं अलग-अलग फ्लेवर से इसे गार्निश कर रही हूँ। तो एक पे मैंने देखिए वाइट चॉकलेट स्प्रेड की है, जो देखने में कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। देखिए नेक्स्ट cake पर मैं मल्टी कलर स्प्रिंकल डाल रही हूँ। बच्चों को इस तरीके से जब आप गार्निश करके देते हैं ना तो वो इन cake को बहुत पसंद करते हैं। और लास्ट वाले पे मैं देखिए सिंपल बादाम को क्रश कर कर डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप इन्हें किसी भी तरीके से गार्निश कर सकते हैं। बिना गार्निश के भी ये cake बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और चलिए अब इसको टेस्ट कर कर देख लेते हैं कि ये कैसे बने हैं। कट करने में तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं और अब बारी है इनको खाने की। तो फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हो रहे हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और आप लोगों के साथ मैंने अपने YouTube चैनल पर बहुत सारे cake की रेसिपीज़ को शेयर करा है। मैं उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप उन्हें ज़रूर देखिएगा। देखिए, घर के cake की बात ही अलग होती है। तो आप इन cake को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके के cake कैसे लगे। सभी cake बहुत ही अच्छे बनते हैं और हर एक के इंग्रेडिएंट आपको घर में आसानी से मिल जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है इडली cake जिसे हम इडली स्टैंड में बनाते हैं और देखने में ही आपको ये cake बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा होगा। खाने में भी ये बहुत ही अच्छा होता है। तो आप इन सभी cake को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये cake कैसे लगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.